दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी लगातार 400 सीटों के दावे कर रही है, 400 सीटों का जिक्र कर रही है और ये कह रही है कि तीसरी बार मोदी सरकार आ रही है। लेकिन मोदी और शाह के गढ़ gujarat में ही राजपूत समाज लगातार विरोध का झंडा उठाए है। parshottam rupala लगातार माफी मांग रहे हैं। एक बार फिर उन्होंने क्षत्रिय समाज से, राजपूत समाज से माफी मांगी है, लेकिन राजपूत समाज parshottam rupala को माफ करने के मूड में नहीं है। gujarat में 26 की 26 सीटों पर 7 मई को यानी तीसरे चरण में वोटिंग होनी है, लेकिन राजपूत समाज की मांग है कि भारतीय जनता पार्टी राजकोट की सीट से parshottam rupala का टिकट काटे, लेकिन भाजपा है कि parshottam rupala के साथ पूरी ताकत के साथ खड़ी है, वो टिकट नहीं काट रही। भाजपा के तमाम नेताओं का कहना है कि parshottam rupala माफी मांग चुके हैं, लेकिन राजपूत समाज अपनी मांग पर अड़ा हुआ है। दोस्तों, gujarat के चाहे जिस जिले में देख लीजिए, जामनगर में, भावनगर में, कहीं भी देखिए, वहां क्षत्रिय समाज एकजुट होकर भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ सौगंध उठा रहा है और यह कसम उठा रहा है कि वो भारतीय जनता पार्टी को वोट नहीं देगा।
જગદંબા મા શક્તિ ના શરણમાં રહી સોગંદ લઉં છું અને પ્રતિજ્ઞા કરું છું, હું કોઈ પણ હાલતમાં, કોઈ પણ લોભ લાલચમાં, કોઈ પણ ડર વગર, કોઈ પણ ભય વગર હું ભાજપને વોટ નહીં આપું. અને.
दोस्तों, ये पूरा मसला शुरू होता है parshottam rupala की एक टिप्पणी से। parshottam rupala ने राजपूत समाज के लोगों के खिलाफ एक टिप्पणी कर दी और यह बता दिया कि उन्होंने अंग्रेजों के सामने घुटने टेक दिए थे, अपने बहन बेटियों की शादी कर दी थी। इस समाज से नाराजगी इतनी ज्यादा बड़ी हो गई, इतनी ज्यादा बड़ी हो गई कि gujarat के कई इलाकों में विरोध प्रदर्शन भी देखने को मिले। gujarat में अरवल्ली के मालपुर इलाके में राजपूत समाज के लोगों ने भारतीय जनता पार्टी का दफ्तर घेर लिया और वहां भाजपा और parshottam rupala के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। उसका वीडियो भी हम आपको दिखा रहे हैं। आप देखिए किस तरीके से राजपूत समाज के लोगों ने भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ नारेबाजी की। gujarat में राजपूतों की इस नाराजगी का असर Uttar Pradesh में भी हमने देखा, जहां कई इलाकों में क्षत्रिय पंचायतें हुई और भाजपा के खिलाफ वोट देने का संकल्प लिया गया। तो मध्य प्रदेश के सीहोर में जहां राजनाथ सिंह की जनसभा थी, वहां भी राजपूत समाज के लोगों ने भाजपा के खिलाफ नारेबाजी की।
यानी gujarat से उठा राजपूत समाज का यह विरोध देश के अलग-अलग हिस्सों में पहुंच चुका है। रिपोर्ट्स यहां तक बताती हैं कि राजस्थान में भी राजपूतों ने भयंकर नाराजगी में भाजपा के खिलाफ वोट किया है। और अब gujarat, जहां 7 मई को वोटिंग होनी है और वहां नाराजगी कम होने का नाम नहीं ले रही, लगातार राजपूत समाज के लोग सौगंध उठा रहे हैं, कसम खा रहे हैं और ये कह रहे हैं कि वो भाजपा को वोट नहीं देंगे।